नमस्कार दोस्तों, टेस्ट वाला के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारा ये सेकंड पेपर चल रहा है। सेकंड पेपर के पार्ट बी में हम आ, जो नया टॉपिक है आपका समाजशास्त्र वह देख रहे हैं। समाजशास्त्र में इससे पहले हमारी दो क्लासें हो चुकी हैं, आज ही हमारी थर्ड क्लास है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा भारतीय संस्कृति की विशेषताएं। भारतीय संस्कृति की विशेषताएं ये आपके सिलेबस में सीधा सीधा टॉपिक दिया है। ये यहाँ से आपका इलेवन मार्कर आने की संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसको मैंने सीधा सीधा आपको जिस तरीके से आपको वहाँ पे लिखना है वैसा का वैसा मैंने आपको यहाँ लिख के बता दिया है। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना रहेगा, बस एक आपको बीचों फॉर्मेट डालना है और आप ऐसा कैसे इसको छाप सकते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन रहेगा हमारा। भारतीय संस्कृति जो है विश्व की प्राचीनतम एवं समृद्धतम संस्कृतियों में से एक है। यह अपने जो मूल स्वरूप है उसको आज भी अक्षुण्ण बनाए हुए है, तो ये आप इंट्रोडक्शन में लिख सकते हैं। साथ ही यहाँ पे आप इंट्रोडक्शन में एक कोटेशन डाल सकते हैं, जवाहरलाल नेहरू का ये कोटेशन है। विश्व इतिहास में भारतीय संस्कृति का वही स्थान है एवं महत्व है जो असंख्य तारों के समक्ष चंद्रमा का है, ठीक है। तो ये आप एक कोटेशन यहाँ डाल दें तो आपका इंट्रोडक्शन जो होगा वो थोड़ा प्रभावशाली बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका आ, आप एक फॉर्मेट बना सकती हैं इस तरीके से। आप ऐसे चाहें एक फॉर्मेट बना दें, उसमें आप जो भी आप पॉइंट लिखेंगे उनको आप यहाँ पे बता दें, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक फॉर्मेट बना दीजिएगा। अब इसमें आपका पहला पॉइंट रहेगा प्राचीनता। तो इसमें क्या लिखेंगे आप, यह विश्व की प्राचीनतम संस्कृति है। मिस्र, सुमेरियन, मेसोपोटामिया जो संस्कृतियाँ थी उनके समकक्ष है। इसके उदाहरण आप देख सकते हैं, भीमबेटका के शैलचित्र हुए, आपके नर्मदा घाटी के खुदाई से मिले अवशेष हुए, ठीक है। तो इनसे यह पता चलता है कि आदि मानव की कर्मस्थली एवं क्रीड़ा स्थली रहा है, ठीक है, भारत, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पहला पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद सेकंड रहेगा आपका सहिष्णुता। भारत में अनेक धर्मों को मानने वाले लोगों में परस्पर सहिष्णुता देखने को मिलती है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा नैतिकता या सदाचार। नैतिकता में लिखिएगा आप, भारतीय संस्कृति की यह रीढ़ है। त्याग, तप, समन्वय, सहिष्णुता, इस तरीके के जो तत्व हैं इनको भारतीय संस्कृति में सर्वोपरि स्थान दिया गया है, ठीक है। तो इस आधार पे यह विश्व की सर्वश्रेष्ठ संस्कृति कही जा सकती है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा अहिंसा। अहिंसा में आप लिखिएगा कि भारतीय संस्कृति का यह एक महत्वपूर्ण सनातन गुण है। महात्मा बुद्ध से लेके महात्मा गांधी तक सभी ने प्राणी मात्र पर दया भाव को सर्वोच्च स्थान दिया है। तो इस तरीके से आपका ये पॉइंट हो जाएगा। यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप जो भी पॉइंट लिख रहे हैं उनमें आप कोशिश करें हर पॉइंट में आप कुछ एक कीवर्ड ज़रूर दें, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो आंसर होगा वह अट्रैक्टिव हो जाएगा और जो आ, मतलब ऑब्जर्वर है, जो चेक करने वाला है, वह आपका ये कीवर्ड को पकड़ेगा, फिर उससे आपको मार्क्स अच्छे मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। जैसे मान लीजिए ये यही पॉइंट है अहिंसा वाला, तो यहाँ पे आप लिख दें कीवर्ड आपका क्या रहेगा, महात्मा बुद्ध से लेके महात्मा गांधी तक सभी ने प्राणी मात्र पर दया को सर्वोच्च स्थान दिया। तो इस तरीके के कीवर्ड आप कोशिश करें, आपके जो भी आप पॉइंट लिख रहे हैं उनमें इस तरीके के कीवर्ड ज़रूर डालें और उनको हाईलाइट करें, ठीक है, उनको अंडरलाइन कर दें। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा अवतारवाद। अवतारवाद में क्या लिखेंगे हम कि भारतीय जो संस्कृति है इसमें अवतारवाद प्राचीन काल से ही अवतारवाद की अवधारणा देखने को मिलती है। अधर्म के विनाश के लिए ईश्वर के अवतारों की चर्चा की गई है, जिसमें आप देखेंगे राम अवतार हुए, कृष्ण हुए, नरसिंह अवतार, कल्कि अवतार, इस तरीके के कई सारे अवतार इसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा नारी का सम्मान। यहाँ आप लिख दीजिएगा यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, अर्थात जहाँ पे नारी की पूजा की जाती है वहीं देवताओं का निवास होता है। यह हमारी जो भारतीय संस्कृति है उसका मूल आधार है, ठीक है। यहाँ पे नारी का सम्मान, नारी की पूजा, ये इसको सर्वोच्च स्थान दिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका सार्वभौमिकता। सार्वभौमिकता में आपका यहाँ देखिए कीवर्ड हो जाएगा वसुधैव कुटुंबकम। भारतीय जो संस्कृति है वह वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा पर आधारित है। इसमें माना जाता है कि जो संपूर्ण विश्व है वह एक परिवार है और इसका जो दृष्टिकोण है वह वैश्विक दृष्टिकोण है। यह जो राजनीतिक सीमाएं हैं उनको नहीं मानती, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये सार्वभौमिकता वाला पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद है आपका नेक्स्ट पॉइंट अध्यात्म और भौतिकता का समन्वय। तो देखिए भारतीय संस्कृति में अध्यात्म और भौतिकता का समन्वय दोनों ही देखने को मिलता है। अध्यात्म में आप देख लीजिए आश्रम हुए आपके, आश्रम व्यवस्था और पुरुषार्थ, तो चार आश्रम है आपके, ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, संन्यास आश्रम। तो इनमें आपको जैसे मान लीजिए आपका ब्रह्मचर्य आश्रम हुआ, ठीक है, इसके बाद आपका वानप्रस्थ हुआ और संन्यास हुआ, ये आपके आध्यात्मिकता को बताते हैं, ठीक है। जबकि गृहस्थ आश्रम हुआ, ये आपके भौतिकता को बताता है। इसी तरीके से जो आपके पुरुषार्थ हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, तो इसमें जो काम और जो काम और अर्थ है ये आपकी भौतिकता को बताते हैं, तथा मोक्ष जो है आपका और जो धर्म है ये आपके आध्यात्मिकता को बताते हैं। तो इस तरीके से इसमें दोनों ही जो पक्ष हैं उनको बैलेंस करने की कोशिश की गई है, ठीक है। यहाँ आपको अध्यात्म और भौतिकता दोनों का ही समन्वय देखने को मिलेगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा निरंतरता। निरंतरता भारतीय संस्कृति की यह एक महत्वपूर्ण विशेषता रही है। इसने हजारों वर्षों में भी अपने जो उसका मूल स्वरूप है उसको जीवित रखा है। जैसे आप देखिए मिस्र की संस्कृति हुई, सीरिया हुई, रोम हुई, इनकी संस्कृतियों का जो मूल स्वरूप है वह विस्मृत हो चुका है। कहीं ना कहीं उनका जो वहाँ की संस्कृतियाँ हैं उनमें परिवर्तन आ चुका है, लेकिन भारत की जो संस्कृति है, जो भारतीय संस्कृति है, उसका आज भी वही स्वरूप है जो प्राचीन काल में देखने को मिलता था। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट है ग्रहणशीलता। इसमें आप लिखेंगे भारतीय संस्कृति में सहिष्णुता और उदारता का जो गुण है इसके कारण ग्रहणशीलता की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। इसमें उदाहरण आप दे सकते हैं कि जैसे यूरोप की जो संस्कृति है वहाँ से हमने भौतिकवाद को ग्रहण किया है। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद आपका निष्कर्ष आता है, तो निष्कर्ष में आप लिखेंगे भारतीय संस्कृति स्वयं में अनेकों विशेषताओं को समेटे हुए है जो संपूर्ण भारतीय समाज को आज भी उच्चतम मूल्य एवं आदर्शों की चेतना प्रदान कर रही है। तो इस तरीके से आपका ये कंप्लीट होता है क्वेश्चन। यहाँ आपको आ, कुछ भी इसमें नहीं करना, आपको ऐसा कैसा इसको छाप देना है। आपका 11 मार्कर में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपका आंसर ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये जो भारतीय संस्कृति की विशेषताएं ये वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अपने जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनके साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।